हेलो फ्रेंड, कैसे हो? technical help point एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ, यदि आप Samsung का कोई भी डिवाइस यूज़ करते हैं और उसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, वॉइस सेवाएं अवरुद्ध कर दी गई या वॉइस सेवाएं ब्लॉक, तो ये क्यों आ रहा है, इसको आप किस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। ये 100% Samsung के डिवाइसों में आ रहा है, बाकी डिवाइसों में ये नहीं आ रहा है, लेकिन इसका रीज़न क्या है और किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में यही जानेंगे। उससे पहले एक रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पर पहली बार आकर वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले प्रत्येक इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड, आज की इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। यहाँ पर फ्रेंड मैं बता देता हूँ, ये जो प्रॉब्लम है ये बेसिकली एक नॉर्मल सी प्रॉब्लम है और इसका सोल्यूशन भी बता देता हूँ आपको किस तरीके से आप इसको सोल्व कर सकते हैं। फ्रेंड ये जो प्रॉब्लम आ रही है ये ज़्यादातर उन डिवाइसों के अंदर आ रही है जो डिवाइस मतलब फाइनेंस यानी कि आपने लोन पे डिवाइस लिया, किस्तों में ईएमआई पे डिवाइस आपने बाय किया है, किस्तों पे जो डिवाइस लिए आपने Samsung की तरफ से लोन लेकर डिवाइस को बाय किए, तो आपको इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। इसका रीज़न भी बताऊंगा कि ये क्यों हो रहा है और किस तरीके से आप इसको फिक्स भी कर सकते हो। तो रीज़न यही है, यदि आपने फाइनेंस पे डिवाइस ले रखा है तो आपको इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। और ये प्रॉब्लम आने का रीज़न ही है, या तो आपके डिवाइस की, ये डिवाइस कल ही मेरे पास दुकान में आया और मैंने पहले इसको देखा, फिर इसकी सेटिंग को रीसेट किया, सिम कार्ड को रिप्लेसमेंट करके ट्राई किया, दूसरा सिम कार्ड डाला, फिर भी यही सेम प्रॉब्लम, मतलब वॉइस सेवा अवरुद्ध आ रही थी, कोई असर नहीं पड़ रहा था। तब मैंने थोड़ा बहुत रिसर्च किया, थोड़ा बहुत इधर उधर पता किया, तो Samsung वालों ने जवाब दिया कि ये जो बेसिकली आ रहा है, ये मतलब ये जो डिवाइस है ये है जो लोन पे लिया हुआ है, इसीलिए ऐसा आ रहा है। तो इसका एक रीज़न तो ये, यदि आपने अपने डिवाइस की किस्तें ड्यू कर दी है तो आप में ऐसा आ सकता है। लेकिन एक रीज़न ये भी है कि आपने किस्तें ड्यू नहीं की है फिर भी आप लोगों के साथ ऐसा हो सकता है, क्योंकि इसमें काफ़ी केसेस, जैसे जब मैंने कस्टमर से ये बात डिस्कस की कि आपकी किस्तें और ड्यू है, तो उन्होंने बोला नहीं, मेरी किस्तें time to time bank account से कट जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी ये प्रॉब्लम क्यों आ रही। फिर मैंने पता किया तो इसका रीज़न फ्रेंड ये है कि यदि आपने किस्त आप टाइम टू टाइम भर रही हो, यदि आपकी किस्त ड्यू है फिर आपको ये प्रॉब्लम आएगी। आप जैसे किस्त को भर दोगे, मतलब आपका जो ईएमआई है उसको आप भर दोगे, उसके बाद ये प्रॉब्लम आपकी सोल्व हो जाएगी। यदि उससे सॉल्व, यदि आपकी किस्तें ड्यू नहीं है फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो इसका रीज़न ये है, आप Samsung का कोई भी डिवाइस यदि आप लोन पे लेते हो तो उसके अंदर जब आपने डिवाइस को एक्टिवेट कराया था तब आपके डिवाइस के अंदर जो सिम कार्ड लगा था उस सिम कार्ड को आप निकाल लेते हो और दूसरा कोई सिम कार्ड लगाते हो तो आपके डिवाइस के अंदर ऐसी प्रॉब्लम आती है, चाहे आप वापस से सेम सिम कार्ड ही क्यों ना लगा लें। तो इसका मोटा मोटी रीज़न ये है कि यदि आपने अपना सिम कार्ड चेंज किया तो आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती नहीं, बल्कि 100% करनी पड़ेगी। तो आपने लोन पे डिवाइस लिए तो आप उसके अंदर वही सिम कार्ड यूज़ कर सकते हैं जिस सिम कार्ड को आपने मोबाइल को रजिस्ट्रेशन कराते वक्त है उसके अंदर पहला जो सिम कार्ड डाला था उसी सिम कार्ड से आप अपने डिवाइस को यूज़ कर सकते हैं। यदि आपने अपने डिवाइस के अंदर सिम कार्ड लगा लिया और फिर भी मतलब आपने सेम वाला सिम कार्ड लगा लिया और आप चाहते हो मैं वही यूज़ करूँगा, तो आपके लिए एक बेस्ट टिप बता देता हूँ। ये जो प्रॉब्लम है बेसिकली तीन साढ़े तीन या चार घंटे तक रहेगी। आप अपना सेम वाला सिम कार्ड वापस से लगा लीजिए और साढ़े तीन से साढ़े तीन घंटे तक ये प्रॉब्लम रहेगी। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगी एंड आपका डिवाइस ऑटोमेटिकली फिर से जो यहाँ पर है बैन नहीं होगा और आप फिर से कॉल कर पाओगे। मतलब यदि आपने सिम कार्ड चेंज किए तो जो आपने रजिस्ट्रेशन के सिम यानी कि पहली बार जो सिम कार्ड डाला था उस सिम कार्ड को आप फिर से डाल लीजिए और डाल लेने के बाद तीन से साढ़े तीन घंटे के बाद आपकी वॉइस सेवाएं फिर से एक्टिवेट हो जाएगी, यदि आपकी किस्तें ड्यू नहीं है तो। यदि किस्तें ड्यू है तो किस्त भरवा दीजिए, उसके दो तीन घंटे बाद आपकी फ़ोन है जो फिर से ब्लॉक नहीं होगा, मतलब कॉलें वगैरह स्टार्ट हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। माफ़ी चाहता हूँ मैंने यहाँ पर जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग का सहारा लिया क्योंकि हमारी यहाँ पर लाइट की काफ़ी कटौती है तीन दिनों के, इसलिए मैं वीडियो डिले नहीं कर सकता आप लोगों के लिए, इसलिए मैंने क्या किया स्क्रीन रिकॉर्डिंग का सहारा लिया। उम्मीद करता हूँ वीडियो जरूर पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन कॉल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाए।